हेलो दोस्तों कैसे आप लोग आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और कंस्ट्रक्श इंडस्टी में कुछ अच्छा कर रहे होंगे एंजिनियर्स आज के सेशन में लोग बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं कि बहुत ही इंपोर्टेंट है आज के साइसिन में रहे हैं जितनी भी Mitte का construction होता है आप minor bridge को देख लीज़े, major bridge को देख लीज़े, आप किसी bioduct को देख लीज़े या फिर आपका जो elevated metro का construction होता है या फिर आपके flyers बनते हैं तो उसमें क्या होता है पीर कैप का construction होता है जब पीर कैप की की रिंग आती हैं उसका cutting length बैरी कर रहा होता है और वो सभी civil engineers के लिए एक दर्द होता है वो उसका BBS नहीं बना पाते हैं उसकी cutting length नहीं निकाल पाते हैं तो जनाब आज के session में मैं आपको समझाऊंगा कि peer cap के left और right side में जो आपका BBS लग रहा है जो rings लग रही है जो stir ups लग रहा है उसका cutting length जो bury हो रहा है उसकी हम BBS कैसे बनाते हैं वो हम आपको एक्सल seat पर सिखाएंगे बहुत ही detail में basic fundamental के साथ तो engineers में हूं संदीप सिंग professional askeemission and bling engineer और आप सभी engineers के लिए corporate टेनर engineers में आप सभी का reinforce की digital platform पर सवगत करता हूं तो एंजिनियर से आप बने रही है हमारे साथ इस वीडियो को पूरा देखिए तो आपको समझ में आ रहा होगा कि पियर कैप में जो reinforcement बैरी हो रहा है उसका BBS कैसे बनाते है एक्सल सीट पर तो चलिए फिर मैं आपको प्राइंग में लेकर चलता हूं बताता हूं कि इसका BBS कैसे बनेगा तो एंजिनियर साप स्क्रीन पर देख सकते हैं आपको पीयर कैप के BBS का डिटेल दिखाई दे रहा होगा तो मैं आपको बताता हूं यह आपका आपको अओटर रिंग दे रखा है जिसका BBS में भी डिसकस कर रहे है तो वह भी हमने सिर्फ रेक्ट्रेंगल पॉर्शन का किया था यह देखिए यह हमें क्या देख है आपको आउटर रिंग दे रखा है यह रिंग सबसे आउटर में आएगा यह रिंग आपको सबसे आउटर में यह हमारा क्या आउटर रहेंगे है और इसकी डिटेल आपको यह मिल जाए तू-लेक का श्टीराफ है सिस्टीन आमको डाया है और यह थे center to center आ रहा है, outer में है और ये 32 नमबर है तो इसका analysis हम में last session में किया था, वो भी peer cap के सरफ rectangle portion में आप ये देखने है मैं आपको इसके L section में लेके चलता हूँ, ताकि आपको कोई दिखत नहीं हो ये देखने हैं ये हमारा peer का L section दे रखा है और इस peer का L section में आप ध्यान सा देखने है, तो आपको समझ में आएगा जो ये वाला आपका portion है ये जो rectangle portion है इस rectangle portion में VBS case होगा वो हमने last session में discuss किया था और इसमें आपके 30 बारा आरहे थे यहां से लिखे, यहां तक आपके 30 बारा आरहे थे जो कि हम लास सेशन में डिस्कस कर जुके हैं, अभी हम देखने वाले हैं कि जो हमारा ये टैपर पोर्शन आ रहा है, उसका वीवियस कैसे होगा, तो ये आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, तो थोड़ा हम यहाँ पर साइट क्लिरिंग कर लेते हैं, यहा तो फोड़ी सी आसान हो जाएं, यह दिखेंगे, यह हमारा इस तरह से पीर कैब आ रहा है, तो इस टैपर पोर्शन कितने का दे रखा है, यह आप ध्यान से देखेंगे, यह आपको दे रखा है, यह आप ध्यान से देखेंगे, यह आपको दे रखा है, यह आप ध्यान से पीजर के फेश से 1,800, दोनों साइड आपका जो पीजर केप है वो टैपर हो रहा है, यह दिखेंगे इस तरह से, तो इसमें आपका बीवियस कैसे होगा, इसमें जो आपका रिंग दे रखा है, वो कितने का दे रखा है, 16 अम का रिंग दे रखा है, 100 अंट संटर दो संटर, 16 एम का बार था और 100 एम सेंटर तो सेंटर आपकी स्पेसिंग दी तो हम यहां से नंबर आप बार निगाल सकते हैं कितने होगे निगालेजें नंबर आफ कि नंबर आफ बार इंट्रेपोजियल पॉश्चिन से कवर मैनस हो जाएगा क्योंकि चीजें बाइदर एक्पोजर में जा रही है तो सब्सक्राइब करेंगे नंबर निगल के आजएंगे कैल्कूलेशन कर सकते हैं तो यह हमारे 19 बार आएंगे 19 बार आएंगे और हर बार का आपका जो cutting length है वो आपका bury गरेगा आप 19 बार कैसे आएंगे उसको देखिए आप यह तो हमने यह आप निकाल लिया कि number of बार हमारे कितने triple portion में 19 है यह देखिए इस तरह से हमारे बार आएंगे यह हमारा first बार आएगा और यह हमारा last बार आएगा और बाकी बार आपको बीच में देखने को मिल जाएंगे तो इस तरह से हर बार का cutting length आपको देखने को मुलेगा यह हमारा क्या first bar है और यह बार कौन सा है आपका 19 बार है तो first bar से लेकिए 19 बार तक आपका cutting length है वो आपका bury करेगा cutting length में भी सिर्फ आपका depth बाला portion है वो bury करेगा अब मैं आपे सभी बार तो बना के नहीं दिखा सकता हूँ लेकिन कुछ बार बना देता हूँ जैसे यह first bar आया उसके बाद आपका यह यह देखिए आपका second bar आएगा इसके बाद यह आपका third bar आएगा कुछ ऐसे इसके बाद यह आपका fourth bar आएगा यह फिर आपका 5 बार आएगा और यह फिर आपका 6 बार आएगा तो इस तरह से इसमें कितने बार आएंगे आपके 19 बार आएंगे अब इसमें आप क्या देख रहे हैं कि जो आपका depth है वो सिर्फ आपका vary कर रहा है बाकि बृत तो पीछे same है यह देखेंगे पीछे हमारा बित कितना है जो आपका पीर कैफ है उसकी बित कितनी है वन थाओजेंट नााइफेंडेड़ है हम कई बार डिसका्स करचीए यह चीजब खरते हैं हम क्ई बार डिसकर रहेगा यह देखेंगे आपका जो बार है वो इस तरह से पीछे जाएगा यह देखेंगे यह पहला बार जाएगा यह हमारा दूसरा बार जाएगा यह हमारा तीसरा बार जाएगा यह हमारा चौथा बार जाएगा यह आपको पांचमा बार जाएगा यह आपको छड़ा बार जाएग 1,900 का जो फेज से जानदा है तो हम इसको लेंथ बोल सकते हैं ठीक ना क्योंकि जो डाइमेंशन बड़ी होती है उसको लेंथ बोल सकते हैं तो यह जो अपका लेंथ है एक तरह से लेंथ मतलब पीयर कैप की जो बिरित है वो तो सभी बाल के लिए सैम होगे लेकिन जो आपकी स्टर्टर्ट है वो आपकी बैरी कर रहे है तक देखेंगे स्टर्टिंग कीतना था आपका 500 trying नि.\। . इस कचल के कोई आयो और इस कॉने पर किया क्यादोनी हो जाई है 9ग तो आपको डेफ्धंड से कितना और 5000 हो रहा है लेकिन जो पीछे कि आपकी वरे था वो सेम रहे इगी तो अब इस तरह के बार का बीरीस कैसे होगा जिसमें हर रिंग का बार्र वेरी कर रहा है थो तो किस तरह और इसका फॉर्मूला क्या है आपको पता है 2 टाइमस ऑफ एल्ड़िस प्लस आपका बेड़ेस प्लस आपका 24 times of diameter और माइनस आपका bend loss 12 times of diameter यह हमारा क्या हो जाएगा cutting length को formula होता है आपको अच्छे से बता है हम कई बार discuss कर चुके इसको यह हमारा क्या cutting length निकालने को formula होता है 2 times of l dash plus b dash plus 24 times of diameter और माइनस आपका bend loss एक तरह से आपकी ring बन रही है two legs टी रप है तो इसमें eldest क्या हो जाएगा अगर हम first ring की बात करें तो हमारा eldest क्या हो जाएगा first ring में देखिए जो आपका length हो कितना दे रखा है 1,900 दे रखा है दोनों साइट से हम कवर माइनस कर दें 50-50 के और उसके बाद देखिए एक हमारा देखिए दाया माने सब्सक्राइब क्योंकि हम रिंग के center to center आपकी cutting लेंद निकाल रहा है जो हमारा यह रिंग आ रहा है जिसको आप stirrups बोल रहे है उसके center to center हम निकाल रहे है तो आधर डाया left side से मैनस होगा आधर डाया right side से मैनस होगा तो इस तरह से पूरा एक कितना हो जाएगा हमारा depth आपको कितना दे रखा है 500 दे रखा है ठीक ना तो बीड़ेस क्या जोगे starting में फर्स्ट बार के लिए 500 हो जाएगा दोनों साइट से आपके 50-50 के कबर मैनस हो जाएगे और एक डाया मैनस हो जाएगा तो यह कितना हो जाएगा आपका यह हो जाए 284 प्लस आपका 384 प्लस आपका 24 टायमस जो की 16 दे रखा है मैनस बैंड डाज 12 टायमस दाव मैंटर और यह भी है तो हमारे क्या हो जाएगा तो यहां से हमने हो जो फिर्स्ट बार आ रहा था उसकी हमने कटिंग लेंग निकल लिया एगा पार इने तो कितना एगा यह आए कि कटिंग टॉंत हो पॉबस्ट रिंग यह सबसे स्टाइटिंग में और इसको वो रहे हैं फेस्ट बार जटुब समस्ट व bogy क्याने जा रहा हैं जो हमारा सबसे से लास्ट बार दो सबसे लास्च पहर हैं तो हमारी लास्ट रिंग है 19 अभी हम इसका बनाने जा रहा है यह सबसे हमारा लास्ट रिंग है 19 अभी हम इसका बनाने जा रहा है तो हम यहां पर क्या लिखेंगे कटिंग लेंथ और नाइंटि रिंग अभी कैसे निकलेगा इसे अभी यूज करेंगे पहले आपको इलडाइस निकालना पड़ेगा और जब आप 19 रिंग में जाएंगे तो आपका जो आपका सेहम रहेगा लेकिन आपका जो बीडाइस यह वह आपका बदल रहा हुगा ओकि एल्ड़ेस तो संभ रहें गई जितनी भी रिंग्स बनने वाले हैं सबी के लिए आपका डेस्याइं सेम रहने वाला है क्योंकि पियर केप की बृत है वो तो फिक्सी रही वन थाउज़न नागें एंडल लेकिन यहां पर प्यर क्या सब्सक्राइब कर रहे हैं तो आपक अब BDS में आपके changes हो सकते हैं क्योंकि Depth आपकी बदल गई है, Depth आप देखेंगे, 500 से कितना हो गया, 1000 हो गया है, ठीकि न, तो यही हमारा breath है, 1000, दोनों साइट सम कवर मैनस करेंगी 50-50, और एक आपका डाया मैनस हो जाएगा, तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा जो कि आपका 1784 है, प्लस आपका BDS, जो कि अभी हमने निकाला है 884, तो इस तरह से चीज़ें आपकी हो रही होगी, प्लस आपका 24x of diameter, diameter हमारा कितना 16 है, मैनस 12x of diameter, इस तरह से, जब आप इतना करेंगे तो यहां से आपको क्या निकल के आ जाएगा, क्टिंग निकल के आ 5528, तो आप यहां पर देखेंगे, हमने फर्स बार का कटिंग लेंड निकाला, और इसी तरह से हमने क्या किया, यह जो 19 बार आ रहा था, उसका भी कटिंग लेंड निकाल लिया, जो कि 5528 mm आएगा, तो फर्स रिंग की कटिंग लेंड था गई है, 19 रिंग की कटिंग अबरेज बैरियंस, इन इच बार, कितना बैरियंस आएगा वो हम यहां पर देख लेते हैं, जो हमारा फर्स पार है, उसकी कटिंग लेंद आपको कितनी रख्ये, 4528 दे रख्ये, और जो लास्ट बार है, उसकी कटिंग लेंद हमारी कितनी है, हम लोग यहां पर क्या करने तो हमारा थाट वाले हैं जो आपका लास्ट बाहर है उसकी जो कटिंग दिया को फाइब 58 इसमें से हम लोग करते पर कि कंचल लंग कि गालेंगे 18 हो जाएंगी यहां पर हमने नंबर आप बार निकाले तो कितने आयते हैं यहां से हमारा क्या निकल के आज आजाएगा कि इच बार में कितने का डिफ्रेंस आएगा जो कि कितना आएगा आपका 55.55 पुस आएगा यह हमारा क्या है एबरेज बेरियंस है हर बार आपका इतना मिलीमीटर बैरी करेगा अगर आपको 500 से 1000 तक जाते हैं तो आपका जो हर बार है उसमें आपको 55.55 बैड करना पड़ेगा अगर आप 1000 से 500 तक आते हैं थींचिना तो आपको हर बार में से 55.55 आपका मैनस करना पड़ेगा तो यह हमारा कह एबरेज बेरियंस है तो हमने जो आपका दो सब्सक्राइब था उसकी cutting length को minus किया और spacing से divide कर दिया कि कितनी spacing आ रही है number of bar हमारे नईस थे तो spacing कितनी हो जाएंगे 18 हो जाएंगे ठीक ना यह देखेंगे आप यहाँ पर थोड़ा सा मैं समझा देता हूं जैसी है हमारा first bar है इसके बीच में एक spacing डाला तो यह second bar आया फिर हमने spacing डाला तो यह 3 बार आगए तो आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा आपके बार कितनी आ रहे हैं एक दो और यह तीन बार तीन आ रहे हैं लेकिंगे spacing कितनी है आपकी spacing आप इसी तरह से हमने यहां पर डिवाइट किया हुआ है तो यह हमारा average बेरियंस आ गया है तो इसके थो आप सभी बार का cutting length निकाल सकते हैं तो आप हम सेकेंड बार का cutting length निकाल सकते हैं निकाल लिजे cutting length of second आप सेकेंड बार का cutting length कैसे आएगा जो हमारा first बार का cutting length 4528 इसमें हम क्या करेंगे जो हमारा average बेरियंस आया था उसको हम add कर देंगे तो यह कितना हो जाएगा आपका 55.55 हो जाएगा तो यहां से जो भी आए वह आप निकाल लिजेगा इतनी calculation आप कर सकते हैं तो यह हमने देखी झेह आप फिन्ड बार का cutting length निकाल लिए इसी तरह से आप 3rd बार का cutting length निकाल सकते हैं यह हमारा क्या क्या कुछ भी नहीं किया यह देखी यह हमारा क्या था फरस फार्ट की cutting length ही ए 이슬ार इसना हमने क्या क्या था ये आपका average लेंद्स हमने यहाँ पर कर दिया तो हमारा यह सेकेंड बार का क्टिंग लेंद्स आ जाएगा इसी तरह से हम यह कुछ निकाल सकते हैं आपको डारेक्ट ली निकालना है तो जो आपकी फॉर्स बार की कटिंग लेंथ आ रही है उसमें आप टू टाइम्स ऑफ 55.55 एड करेंगे तो हमारा थार्ड बार का कटिंग लेंथ आ जाएगा ठीक हमें डारेक्टली आपका दो वेरियंस यहां पे कंसिड्र कर लिए तो इस तरह से आपका धर्ड बार का टिंग लेंथ निकल कि आ जाएगा यह दिए मेंगें कटिंग लेंद ऌसृटं के अडिफर्ट है वह यह हूं कि हम यहां पर क्या कर रहा है थर्ड बार की cutting length निकाल रहा है तो जब हम थर्ड बार की cutting length निकाल रहा है तो जो हमारा first बार की cutting length है उसमें हम क्या कर रहा है तू से multiply कर रहे है average variance में यह देखेंगे जब हमने third निकालेंगे अगर आपको क्रॉस चेक करना है कि जो आपका 19 बार का क्रॉस चेक भी कर सकते हैं यहां से आप निकाल सकते हैं निकाल सकते हैं सब्सक्राइब है तरह से आप 19 बार या 19 की भी कटिंग लेंथ निकाल सकते हैं यह देकिए कितना 4528 है और इसमें आप कर दीजे 19 का हम कटिंग लेंथ निकाल रहें तो आप 18 टाइम्स आपका जो एब्रिज बेरियंस फिप्टि फाइब पॉंट 55 वो एड़ कर दीजी तो यहां से इसकी यह cutting length निकल के आ जाएगी और यह जो cutting length आएगी आपकी वो कितनी आएगी वो आपकी 5528 आएगी इस तरह से तो आप यहां पर देख सकते हैं क्या देख सकते हैं यह देखिए हम 19 रिंग का cutting length निकाल रहे थे तो इसमें हमने क्या किया है जो आपका first बार का cutting length था उसमें हमने 18 time of d Transit को add किया हुआ है ठीकि Mickl n है तो 18 times of average difference को add किया है जब हम धायड ह तो हम two times of average difference का add कर रहते हैं जिस बार का cutting length नीकालना है उससे एक कम आपको average difference से multiply करना पड़ेगा तब जाकि हमारा cutting length नंकल के आएगा जो कि 10 हम आ रहा है यह देखेंगे है जो कि आपका फाइप-स तरह से तो या या चीजें दा रही है तो इस तरह से आप बना सकते हैं जर्जिंड निकाली था सब्सक्राइब कर लिए निकाल सकते हैं लेकिन इतना हम नहीं निकालने वाले हमारे पास और भी कई दूसरे काम है तो अब हमारा में मुद्दा क्या है हम कर रहा है दस्तिल का दिया है ताकि आप basic fundamental सीख जाए अधरवाइस आपको steel की quantity निकाल लीए तो वो आप डारेक्ट भी निकाल सकते हैं डारेक्ट कैसे निकालेंगे आपकी जो first वार की cutting length आई है और जो आपकी last वार की cutting length आई है उसका आप average करके number of bar से multiply कर देंगे तो total स्टील का quantity निकल आएगा जो कि आपके टैपर portion में आ रहा है तो आप निकाल सकते हैं यहां पर देखिंगे हम लोग क्या करने वाले हैं टोटल स्टील का quantity निकालने वाले हैं और टोटल स्टील का quantity निकालने के लिए सबसे पहले आपको average cutting length निकालने पड़ेगे तो वह आप निकल के आजाएं तो लोगी तो आप यहां से डारेक्टी ली निकल के आजाएं तो बांकी चीज़ें भी निकल के आज आएंगे तो आपका टोटल वेड भी निकल आएगा सेम फंडमेंटल से तो टोटल कटिंग लेंद कैसे निकलेगा एक बार का कटिंग लेंथ आपका एबरेजन कितना रहा है 5028 और इन्टु हमारे नमबर आप बार कितने 19 है तो यहां सिर आपका यह टोटल कटिंग लेंथ निकल आएगा टैपर पॉर्शन में कितना लगेगा यह देखिए हम यहां पर कुछ नहीं कर रहे हैं आपका जो एबरेज कटिंग लेंथ आया यह वह हमने यहां पर लिखा हुआ है और आपके नमबर आप बार कितने थे यह आप कुझे तो उससे हमने यहाँ पर मुल्टिप्लाइक कर दिया है तो यहाँ पर पर टोटल कटिंग लेंथ निकलाएगा कि कितना स्टील लगेगा इसमें ऑर तूसे मॉल्टिप्लाइक कर देंगे तो दोनों साइटका निकलाएगा ले कि यह को对 ही इस सैडे जो आपका डैपर सोस्टन आएगा इस तरह से यहां पर भी आपके बार बैरी करेंगे यौशमाल यह प्रस्ट बार आएगा यह आपका सेगे बार आएगा और इस तरह से आपके बांकी बार भी आएंगे तो सेम कहानी आपकी साइड भी हो रही होगी ठीकना इस साइड भी आपके 19 बार आएंगे ठीकना इस साइड भी आपके 19 बार आएंगे और इस साइड भी आपके 19 बार आ रहेता है तो सेम कॉंसर्ट यहां के लिए होगा तो हमने क कुछ भी नहीं किया है जो हमारा यह कटिंग लेंथ आ रहा था आपका एक साइट के टैप प्रपोर्शन के तो हमें दो से मुटिप्लाई कर दिया तो दोनों साइट का हो जाएगा तो यह तो है हमारा बेसिक मैं अब इस चीज को फटाबट एक्सल में कैसे करना एक लाइन हम तो आप सब्वाद सब्सक्रीन सीट जीज़ें कर रहे होंगी न expire यह फूरे देको एक्सल बाहर रहा है और यह जो आपका बाहर है 32 जो कि आउटर रिंग की तरह आ रहा है रेक्टेंगल पोर्शन में कैसे आता है अभी हम यह टैपर पोर्शन में देखने बाले हैं तो यह देखेंगे पियर कैप रीवार 32 नंबर आउटर में अब वह भी किसमें आ रहा है इंसाइड टैपोजडल पार्ट तो आपके कैसे निकले हैं आपको पता है कि पियर के फिस से एक साइड का जो टैपर पॉर्शन है वो 1800 आपको एक्स्टेंड कर रहा है तो आप यहां पर देखेंगे हमने एक कोल प्रस करके राउंड डाला हुआ है और यह आपका 1800 है और इसको हमने कबर माइनस करके इस पेसिंग से ड पता Spray लेकर निकाला था आपको 4528 अगल सकतेजह ना फ़ कितनी आईफ में करके रखाए 2900 दोड़ रखा है इसमें से मने क्या है है दोनों साइट से गवर मैननस कर दिया है और तो आपका लेंध कितना हो गया उगया सकते आप इससे किप…. वह यहां पर नेसां न güzel प्रेश करें। two times of l dash जो की आपका 1784 है प्लस आपका B dash जो की आपका 384 है और प्लस आपका 24 times of diameter और diameter हमारा कितने है और माइनस आपका बेंड लोस जो की आपका 12 times of diameter आ रहा है यह देखेंगे तो जो जो आप इसको calculate करेंगे तो यह हमारा क्या जाएगा 4528 आ जाएगा इसी तरह से आप 19 बार का cutting length निकाल सकते हैं 19 बार का cutting length आएगा वो देखेंगे हमने यहां पर रिंग बना रखा है पीर कैप का फृत कितना है 1900 जो कि सभी बार के लिए सेम रहेगा तो वही हमारा क्या बनेगा इस रिंग के लिए लेंथ बनेगा तो वन थाजन नाइन में समय दोनों साइट से कवर मैनस किया है एक डाया मैनस किया सेंटर तो यहां पर क्या होगा आपकी जो डेफ्थ है वो पांचो से बढ़के एक हजार हो जाएगी पियर कैप के स्टार्टिंग में डेफ्थ कितना है पांचो लेकिन मिट फॉर सम जागे कितनी हो रही है वन थाजन हो रही है तो इसी वन थाजन मेंस हमने दौनों साइट से कवर और सेंटर तो यहां पर क्या निकाल सकते हैं आप आपका 19 बार का कटिंग लेंद निकाल सकते हैं तो हमने यहां पर लिखा हुआ एक पर प्रस करके टू टाइमस ऑफ लेंथ 1784 प्लस आपका ब्रेथ 884 प्लस 24 टाइमेटर माइनस 12 टाइमेटर बेंट लॉस तो यहां से आप वेरियंस निकाल सकते हैं कभी आपको साइट पर चीज़एं कंग पर जाना तो आप कर सकते हैं अब हम यहां पर सभी बार का कटिंग लेंद निकालने नीजा रहे हैं क्योंकि वीज करने कर जो हमारा ultimate goal होता है वो होता है इस्टील की कॉंटिटी निकालना तो वहुम डिरेक्ट ली भी निकाल सकते हम हर बार का कटिंग ले हो और उसको हम अगर नंबर आप स्पेसिंग से डिवाइट कर दा है यह देखेंगे नंबर आप हमारे कितने 19 है तो नंबर आप स्पेसिंग कितनी हो जाएंगी एक कम होगी 18 हो जाएंगी तो यहां से हमारा अबरेज बेरियंस आ जाएगा 55.55 हर बार आपका इतना बैरी चाहिए निकाल सकते हैं सेटेट इंगलंब रर्ट चाहिए जिकाले जितर के प्रेजियों कटाले प्रेकर निकलां लेजिए लेकिन हम यहां पर नहीं निकाल रहे हैं कि सडॉत इस और यहां क्योंकि हम कैसे निकालने वाले हैं वह आप डे Sacramento कर सांदें चांतू है tuo हमारा प्लस हमारा लास्ट पर कटिंग लेंथ और इसको क्या कर रहा है इसको मीटर में कर सकते हैं तो यह आपको मीटर में प्लस हो जाएगा उसको आप टोटल कटिंग लेंग कैसे हो जाएगा एक बर कितना इंटू आपके नमर आपके प्लाइब कर रहे हैं क्योंकि दौनों साइड यह आपका टैपर पॉर्शन बन्दा जो आपका प्यर है उसके इस साइड़ बीटेपर पॉर्शन है और इस सब्सक्राइब करना है आपका यूनिट बेट आजाएगा इस तरह से यहां से यूनिट बेट आजाएगा आपका इस तरह से हमने यह बना लिया है यह देखिए हम यहां पर सरफ एक लाइन में हमने यहां पर क्वाइंट निकालिए कि आपका पीर कैप का जो टैपर पोर्शन बन रहा है उसमें 16 mm का जो आउटर रिंग आ रहा है दोनों साइड पीर कैप के लेफ्ट में भी और राइट में उसमें आपका कितना स्टील लगेगा 1.81 टन आपका स्टील लगेगा एक लाइन में कैल्कुलेशन की है ठीक ना आप एक से लेकिए 19 तक सभी बार का कटिंग लेंग निकालेंगे तो फिर पागल हो जाईएगा ठीक ना वह चीज़ साइट पर ठीक है क्योंकि साइट का में बनानी होती हैं बार बेंडर को दाइमेंशन देनी होती है लेकिन अकर ऐसे प्रॉफेशनल कॉइंटिटी सर बेर आप निकाल रहे हैं तो इस तरह से चीज़ें हम निकालते हैं तो यह एक बेसिक फंडेमेंटल होता है तो एंचिनियर्स इस तरह से हमने समझा कि जॉपर ट कैसे बनाते हैं आगे मैं आपको थोड़ा सा असाइंडमेंट देने जा रहा हूं और यह अभी हमने क्या कि आउटर में निकाला है तो सैंप प्रॉसेस से आपको क्या करना है इनर में निकालना यह आपके लिए इस चीज़ को मैं बार बार बताऊंगा तो उसका कोई सेंस बनता है यह देखिए अब यहां पर ध्यान से देखिए तो आपको समझ में आएगा यह हमारा क्या था पियर कैप था और इस पियर कैप के आउटर में यह देखिए इस तरह से रिंग आ रहा था जिसका अभी हमने लास्ट टू सेशन में बीबियस बनाया यह देखिए इस सोल एम कड़ाया था हांड़ एम सेंटर दो सेंटर दे रखा यह हमारा आउटर रिंग ता जिसका हमने वीबियस टू सेशन में बनाया एक लास्ट सेशन किया था उसमें हमने रेक्टेंगल पोर्शन का बीबियस बनाया तो इस सेम मेथट का यूज करके अंदर आपकी जो रिंग आ रही है만 उसका बीपी सबना सकते हो अंदर कॉनकर में मैं मारक करके तरहारें पर नहीं कि एक रिंग आहां है यह सिर्फ मारा रिंग आ रहा है है ठीकिन आप सिरफ एक रिंग का बीपेस बनाएंगे डू से मल्टिप्लाई करें तो आपका हो जाएगा और एक रिंग का वीपेस कैसे बनेगा जैसे अभी हमने ये नंबर बार का BBS बनाया था last two session में पिछले last two session में हम ये 32 नंबर बार का BBS बना रहा है वीच का rectangle portion का BBS बनाया तैपर portion का BBS बनाया दो face में यानि दो पार्ट में इसी तरह से आपको ये बिलू बला रिंग का दो पार्ट में BBS बनाना पड़ेगा बीच का rectangle portion और side के टैपर portion same method से आप बना सकते हैं clear यहां पर जो आपकी depth है वो तो आपकी same रहेगी स्टार्टिंग में 500 और 20 में जाके आपकी 1000 हो जाएगी और ब्रित आपको यहां पर दे रखें ब्रित कितनी ले तो ड्रित आपका starting 500 रखा है और फिर बीच में जाके टैपर होता है और आखीरी में 1000 हो जाता है तो एक रिंग आपका यह आ रहा है और आपकी 100 अंटर तुसेंटर आ रही है ठीक है ना मतलब टैने में की डाय है और आपकी 100 अंटर तुसेंटर आ रही है ठ्रू आउट दा इंगो एक और यह हमारा रेंग होड़ा इस तरह से Catholic naw कि यह हमारा एक रिंग मुण और इस तरह से एसे पर गारा उसी तरह से 7-2 मेर ईए यह रिंग आएगा तो एकका निकाल कि आप 2 से fields कर सकते हैं तो जैसे हमने यह आउटर रिंग निकाला 32 नंबर जैसे हम यह बिलू रिंग निकालेंगे तू पार्ट में बीच का रेक्टेंगल पॉर्शन और साइड का टैपर पॉर्शन ठीक ना और इसका जो बृत है वह आपको यहां पर दे रखा यह देखेंगे को इसका अब बिंग बना सकते हैं जैसे हमने आपका यह बतिस वाली अउटर रिंग का बनाया था लास्टो सेशन में एक लास्ट वाले सेशन और एक आपका आज का सेशन इसी तरह से जैसे हमने ये रैड वाली रिंग का वीवेस बनाया दो पार्ट में रखे बड़ी रिंग का अबरेत आपको च्छोटी रिंग का अबरेत आपको दो सो पेंटे से और इसका बीबिएस मैंने आर्ली एक्सल में पूरा बना रखा है जो कि आपको बिदंगा यहां तक हमारा टीटीटी बार का बीबरा रखा यह 33 बार आरेंग जो कि रेक्टेंगल पॉर्शन में दो रीक्तेंगल और यह पीन आपको बीडियु आपको ट्रॉट पॉर्शन में आएगा लिखा हुआ small size ring in mid rectangle portion और यही small size ring है जो कि आपका टेपर पोर्शन में रखे उसका आप BBS बना लीजे और Excel मैंने आपके लिए already यहां पर बना दिया है आपको उसरी practice करने है तो इतना दो I hope आप कर सकते हैं और फिर भी समझ में आए तो आप मुझसे पूछ सकते हैं इसमें कोई issue नहीं है ठीक है तो बांकी मिलते हैं फिर ने सेशन में जब तक आप लो कर दो बना लो आप पयां को आप मुझसे प्रणे कर दोदे है तो